Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है fibrinolysis. देखिए, इसके पहले अपन ने क्या, अ, सबसे पहले ब्लड क्लॉटिंग फॉर्मेशन देख लिया अपन ने कि ब्लड क्लॉट किस तरह से फॉर्म होता है। अब एक बार ब्लड क्लॉट जब बन जाता है ब्लड वेसल्स में तो उसको क्या है, अंदर की तरफ से भी कुछ बनता है और बाहर की तरफ भी बनता है, तो एक्सट्रिंसिक इंट्रिंसिक दोनों तरीके से बनाता है, ठीक है। तो ये, ये वाला अंदर से ब्लड वेस ब्लड से हटाने के लिए इसके क्या fibrinolysis की ज़रूरत पड़ती है, ताकि फाइब्रो, तो क्या आराम से ब्लड फ्लो हो पाए। तो इसके लिए क्या ज़रूरत होती है, fibrinolysis. Fibrinolysis is the process that involves broke, involves break, breakdown and dissolution of blood clot inside blood vessels. तो ब्लड वेसल्स के अंदर के जो क्लॉट बना है ब्लड का, उसका ब्रेकडाउन करना क्या कहलाता है, fibrinolysis. मतलब फाइब्रिन के थ्रेड को तोड़ना ही क्या कहलाता है, fibrinolysis, ठीक है। It helps to remove the clot from lumen of blood vessels. तो ब्लड वेसल्स के अंदर जो क्लॉट बना हुआ है उसको निकालने में ये मदद करता, करता है, ताकि free fluid, free flow of blood हो पाए, ठीक है, आराम से ब्लड फ्लो हो पाए, किसमें, वेसल्स ऑफ वेसल्स में। Fibrinolysis require substance called plasmin और फाइब्रिनोलाइसिन। तो इसके लिए एक सब्सटेंस की रिक्वायरमेंट होती है जिसको क्या बोलते हैं अपन, प्लाज्मिन या फाइब्रिनोलाइसिन। तो उसका फॉर्मेशन कैसे होगा, अगर वो एक बार बन गया तो उसके बाद fibrinolysis आराम से हो जाता है। जिस तरह ब्लड क्लॉटिंग में देखा था ना अपन, एक बार थ्रोम्बिन बन गया, प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेट से थ्रोम्बिन बना तो ब्लड क्लॉटिंग होके रहेगी। उसी तरह अगर इसमें एक प्लाज्मिन बना तो प्लाज्मिन क्या करवा देता है, fibrinolysis करवा देता है। तो जो fibrinolysis करवाता है उसके क्या बोलते हैं अपन, फाइब्रिनोलाइसिन या प्लाज्मिन बोलते हैं, ठीक है। अब ये कैसे फॉर्म होता है, तो प्लाज्मिन जो बनता है वो बनता है प्लाज्मिनोजन से। Plasmin is form from activation of glycoprotein called plasminogen. तो प्लाज्मिनोजन पहले क्या कन्वर्ट करता, क्या में कन्वर्ट होता है, प्लाज्मिन में, ठीक है। अब ये प्लाज्मिनोजन क्या कैसे बनता है, तो plasminogen is convert into plasmin by tissue plasminogen activator, lysosomal enzyme and thrombin. तो तीन चीज़ें होती हैं जो क्या प्लाज्मिनोजन को सबसे पहले प्लाज्मिनोजन, प्लाज्मिनोजन को बनाएंगी और ये प्लाज्मिनोजन क्या में कन्वर्ट हो जाएगा अपन का, प्लाज्मिन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जो tissue plasminogen activator always inhibited by tissue plasminogen inhibitors and also factor five and factor eight. तो अपन को क्या फैक्टर एट, फैक्टर फाइव और टिश्यू प्लाज्मिनोजन इनहिबिटर, इन सबको इनएक्टिवेट करके टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर को एक्टिवेट करना है और वो क्या करेगा, प्लाज्मिनोजन बनाएगा। प्लाज्मिनोजन क्या बना देगा अपन का, प्लाज्मिन बना देगा। तो देखते हैं अपन इस सीक्वेंस में, fibrinolysis के सीक्वेंस में होता क्या है। सबसे पहले डैमेज टिश्यू एंडोथीलियम से क्या और सब्सटेंस निकलते हैं जिनको बोलते हैं lysosomal endo, lysosomal enzyme. Lysosomal enzyme जो सीधे कहाँ पे टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर पर रिएक्ट करता है, क्या को प्लाज्मिनोजन बनाने के लिए, ठीक है, ये प्लाज्मिनोजन बनाने के लिए। और फिर दूसरे नंबर पे क्या वो थ्रोम्बोमॉड्यूलिन रिलीज करता है। जो थ्रोम्बोमॉड्यूलिन होता है वो किसके साथ रिएक्ट करेगा, अपन के थ्रोम्बिन के साथ, जो ब्लड क्लॉटिंग में फॉर्म हुआ था, ठीक है। ये थ्रोम्बिन के साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है, थ्रोम्बोमॉड्यूलिन थ्रोम्बिन कॉम्प्लेक्स। क्या बनाता है, थ्रोम्बोमॉड्यूलिन थ्रोम्बिन कॉम्प्लेक्स। अब ये पूरा का पूरा क्या करेगा, एक्टिवेट करता है प्रोटीन सी को एक्टिवेटेड प्रोटीन सी में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। ये क्या करता है, inactivation of protein tissue tissue plasminogen inhibitor, तो इसको टिश्यू प्लाज्मिनोजन इनहिबिटर को इनहिबिट कर देगा और inactivation of five and eight number factor. तो ये देखिए तीनों चीज़ें रुक गई। अब इनकी वजह से क्या हो गया, activation of tissue plasminogen activator, जो क्या करता है थ्रोम्बिन के प्रेजेंस में, थ्रोम्बिन के प्रेजेंस में और लाइसोसोमल एंजाइम, ये लाइसोसोमल एंजाइम के प्रेजेंस में क्या में कन्वर्ट हो जाता है, प्लाज्मिनोजन। अब ये प्लाज्मिनोजन क्या करता है, प्लाज्मिन में कन्वर्ट होता है और प्लाज्मिन का क्या करवा देता है अपन का lysis of clot means fibrinolysis करवा देता है। आराम से देखिए, अब मैंने बताया था लाइसोसोमल एंजाइम, थ्रोम्बिन और टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर, ये तीनों क्या करवाते हैं, पहले प्लाज्मिनोजन का फॉर्मेशन करवाएंगे। प्लाज्मिनोजन एक बार बन गया तो प्लाज्मिनोजन क्या में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लाज्मिन में, और ये प्लाज्मिन क्या करवा देगा, लाइसिस ऑफ क्लॉट, ठीक है। इतना समझ आ गया। ये रहा अपन का छोटा सा टॉपिक था fibrinolysis, कभी कभार यूनिवर्सिटी में पूछ लिया जाता है, ठीक। Thank you guys.